हेलो दोस्तों स्वागत है आप सबका हमारे चैनल फ्यूचर विट नीचर विस्षधान शुली दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं यह एक नर्सरी आपको दिख रही है इस विकेंड हमाई इस नर्सरी को ढूनते ढूनते कहीं से हमें पता चला था हम लास्ट वीक जिस नर्सरी गए थे वहां से एक नर्सरी वाले ने हमें बताया था कि अगर आप पेड़ों के शौकीन है तो आप इस नर्सरी चले जाएए यह इस जगांपे हैं वहां पर आपको है वीडियो में देखिए बहुत बड़ी बहुत बड़ी लार्ज स्केल पर नर्सरी है और इसका लोकेशन है दोस्तों लखनव में दुबगा एरिया है उसमें ठाकुर्गंस्थाना के अंदर ये नर्सरी आती है तो दोस्तों आप देख रहे हैं कितने सारे प्लांट रहे हैं और बल्क अमाउंट में हैं जिनको बहुत सारे पेड़ एक से लगाने उनको पास immense quantity मिल जाती है और दोस्तों वराइटी भी बहुत है बहुत सारी वराइटी जैंपेड अमतलब नसरी हम आए देखने को देखने में ही इतनी खुबसूरत ना मज़ा आ गया देखने में दोस्तों देखिए आपको शायद में विजुली वो चीज दिखा पारी हूं जिस्टिफाइब कर पारी हूं बट जो हमने लाइट देखा है वह बहुत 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 अच्छा ना जा रहा था दोस्तों यह देखिए अलग-अलग सेक्शन बटे हुए ह और वराइटी भी इनके पास बहुत सारी दिखिया है मैं दोस्तों हम यहां आये थे दोस्तों प्लांट की शॉपिंग करने नहीं बलकि विजिट करने ही आये थे बट यहां प्लांट इतने अच्छे च्छे दिखे हैं देखिए बहुत अच्छे च्छे प्लांट दिखे है पहले तो एक घंटा में बस इसको देखने में ही लग गया लगा क्या-क्या देखने पूरा दिन बीच जाएगा तो भी यह शायद कवर ना हो पाए तो यह देखिए जल्दी जल्दी हमने जो चीज कवर कर पाए वो किया आपके लिए तक आपको दिखा पाएं और प्राइस दोस्तो हर एक पेट का बताने ही पाएंगे आपको क्योंकि बहुत सारे पेट थे हर एक का प्राइस बताना आपको यहां पासिबल नहीं हो पाएगा बढ़ा हम एक आईडिया आपको ज़रूर दे देंगे कि बाकी जो नरसरी आप जो जाके लेते हैं लगनाव बतान एरिया के जो से वह द्गे messy इसार यहां पर आपको थोड़ा सा कम रेट भी ही मिल जाएगा बहुत ज़्याधा रीट में प्राइट में और दोस्तों जो फूल भी यहां पे थे उसकी अलग-अलग कलर्स काफी सारी कलर्स में भी वराइटी हमें दिखी एक ही फूल के फ्लावर्स की अलग-अलग तरहे के पेड़ भी थे इनके पास काफी चीजों में विविद्चा देखने को मिली दोस्तों यह आप देख सकते है वराइटी देखे दोस्तों और वराइटी के साथ कॉंव today कुवंवwide व्रिश्चाइंड मतलब um कि यह देखिए एक यह प्लान की किते क्वाइटिटी है उस तो कि इन फैक्ट अल्मांडा की वाइट वाराइटी भी यहां दिखिए दोस्तों जल्दी कहीं मिलती नहीं है यह देखिए सारे वाइट अल्मांडा के प्लान्स है तो दोस्तों पूरी नर्सरी हमने देखी और यह कुछ प्लान्स हमने विए आखिर ले ही लिए हैं तो दोस्तों यहां से हम लोग निकलते हैं और घर पहुँचके अब तो दिखाते हैं कि हमने कौन कौन से प्लान्स किया शॉपिंग दिया तो दोस्तों हम यह घर आ चुके हैं और यह कोको पीट का 5kg का ब्रिक हमने फटा फट पानी में सोक कर दिया है हम बताएंगे आप हमने ऐसा क्यों किया है और यह देखिया है मैं प्लांट जो हम लोग लाए हैं यह सारे में एक एकर के बाहर निकाल लूगी फिर आपको एक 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 बार मताओंगी कौन सा ब्लाइं इस ताम से हैं और हमें किस रेट पर मिला है तो देखिए इस आरे के कर प्लाटों वाइन आपको पता हो तो बता ही है अभी बताती हूँ सब्सक्राइब और में पाइस के दूरिए भी अडह्ना है प्लन्षोट। सब्सक्राइब व्त दब्ल में 8 रिया ड़िगेडव केली मोरी खिलतुक्राइब लें जालिए इच मिली है और ये कमनी कर रहे थे इसके लाबह एक और प्लांट बहुत ताइंस प्राइंस लाने का यह आवले पटिया बंद कर ली है अभी ऐसे किल जाएगा जब पॉट करेंगा तरहुए मिट्रम्हाइटा को फ्रोटिंग कितने दिन में आती है तो सब हम इसे लगाने जा रहे हैं वह दोया है तो Колश्य स्कुझ सब्सकरें जाति लिएया और वित् rapt तहएं मिक्स करें मिट्टी में ताकि यह व 're-buristy रहे हैं अैज यह सारे इंड़ोर प्लैंड्स हैं तो इसमें कोको पीट अचना में रहे क proportion नमी को चीए होते हैं चालते तो यह जव्य मिलें से चलता है तो हम इक इसमें मिलाया है हमने कुछ बोन मील, तोड़ी सी नीम की खली, नीम की खली दोस्तों फंगस से बचाव के लिए बहुत ज़रूरी होती हो, नए प्लैंट अगर भी पॉट कर रहे हैं तो उनके जड़ों को बचाना बहुत ज़रूरी रहता है, और ये डाल रहे है, ये साफ, और ये हमने रेडी कर ली है, ये मिट्टी, अब इसे फटाफर दोस्तों भड़ लेते हैं मिट्टी सारे पॉट्स में, फिर हम आपको दिखाते हैं, सारे प्लैंट्स लगा के, हेलो दोस्तों, तो हमने पेड सारे लगा लिये थे, और सबको रख दिया था, शेड में, ताक बेड ब्लैंट, बट अब देखे, बिल्कुल खिल गया है, और ये बिल्कुल स्टेबल हो गया है, यहां मैंने इसको रख रख तक ये शोक से जल्दी निकल पाए, तो ये तो लग गया है, मारा पेड ठीक है, क्योंकि ये रिस्पॉण कर रहा है, चलिए देख रहा है, हमा कि उन्हें मैंने कहां लगाया है और वह कैसे है तो यू देखे यह हम फ़ौं कुट है दिखकें इसको हमने दो पार्ट में कर दिया जो है सब्सक्राइब निए हैं इसके जड़े जो है उसके बहुत से बट्स्यों यह में बताऊंगे आप लोगों दोस्तों बने रहेगा हमारे चैनल बे उसके बाद हमारे प्लांट भी बहुत खुछ लग रहा है सब स्टेबल हो गया है थोड़ा सा यह थोड़ा बढ़त ले तो इसके पत्ते में तोड़ दूगी और फिर अपने नए जो है पत्ते ले आए सनलाइट बट शेट में दोस्तों यह शौक से उबढ़ चुका है दिखिए यह भी हैपी लग रहे हैं दोस्तों इन सब की नई ग्रोथ आते ही फिर में इनके यह खराब पत्ते अटाओंगे दोस्तों बारिश का समय है तो नर्सरीज में ऐसे ही पत्ते खराब हो जा रहे है प्लांस के बट विपिक दूस प्लांस आगे इनके धान लखे हमकी पूरी केर करेंगे और आपको अपडेट करते रहेंगे दोस्तों कि हमने इने कौन से शेप दिया है अब हम इने अगर इलता पर चड़ाएंगे कहां चड़ा रहे हैं कैसे चड़ा रहें क्या लुक दे र और हमारे साथ बने रहें लेगा बाबाई फ्रेंज कीप प्लांटेंग